नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 23 अक्टूबर 2023 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज देखो हिंदू में पुराने घिसे पिटे आर्टिकल्स हैं, जैसे सेम सेक्स मैरिज से संबंधित है, ये इशू हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फिर भी दो तीन जो नए पॉइंट्स हैं ना, उनको एक्सट्रैक्ट करके हम डिस्कस करेंगे। जैसे एक United Nations Declaration on Human Rights से संबंधित पॉइंट है, जो भी इंपॉर्टेंट है वो एक्सट्रैक्ट करके आपको बताता हूं। फिर ये सारे आर्टिकल्स ऐसे हैं जो मतलब बहुत ज़्यादा हम डिस्कस कर चुके हैं, अब एग्जाम पर्सपेक्टिव से उनको ज़्यादा डिस्कस करना मतलब टाइम वेस्ट करने के समान है। जैसे इसराइल का इशू है, इजरायली इंटेलिजेंस क्यों फेल हुई, दो तीन आर्टिकल्स हम डिस्कस कर चुके हैं। 10 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मैक्सिमम 15 का आएगा, और जीएस में तो सीधा सीधा नहीं, इनडायरेक्टली यूज होगा, तो इसलिए बार बार इस इश्यू को डिस्कस नहीं करना है, हमें तो सिर्फ एग्जाम पर्सपेक्टिव से चीज़ें डिस्कस करनी है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन तीन अलग आर्टिकल्स हम अलग अलग न्यूज़पेपर से डिस्कस करेंगे, एक इंडियन एक्सप्रेस का, एक फाइनेंशियल एक्सप्रेस का और एक साइड टाइम्स ऑफ इंडिया का है। अलग अलग न्यूज़पेपर से हैं, अलग अलग सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। और देखो एक चीज़ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ये पूछा कि सर आपने रिवीजन क्यों बंद कर दी। देखो रिवीजन फाइल्स आपको सारी की सारी मिलती हैं टेलीग्राम में, बंद इसलिए कर दी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स उसका फायदा उठा नहीं रहे थे, वीडियो लेंथी हो रही थी और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोला कि सर अगले ही दिन मतलब चीज़ें याद रहती हैं, रिवाइज करने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए बंद कर दी रिवीजन। अदरवाइज तो देखो तीन चार मिनट में रिवीजन हो रही थी, अच्छी थी, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को वो यूजफुल नहीं लग रहा था कुल मिला के। तो टेलीग्राम में ना सारी रिवीजन वाली जो फाइल्स हैं वो अवेलेबल हैं, आप वहां से अच्छे से रिवाइज कर सकते हो। तो अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद देखो next article, Indian Army India China border और इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सर्विलियंस सिस्टम को डिप्लॉय कर रहा है ताकि बॉर्डर पर देश की सुरक्षा को सुनिश्चित किया जा सके। और इस पर्पज के लिए इंडियन आर्मी ने 140 एआई बेस्ड सर्विलियंस सिस्टम को डिप्लॉय किया है अभी तक। जैसे देखो एग्जांपल के तौर पर high resolution cameras, sensors, unmanned aerial vehicles, feeds, radar feeds, ये सारे जो इक्विपमेंट्स हैं इनसे जो डेटा इकट्ठा होता है ना, उस डेटा को एनालाइज किया जाता है और प्रोसेस किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के द्वारा, और बताया जाता है कहां पे लूप होल्स हैं, पोटेंशियल टारगेट्स के बारे में बताया जाता है, एक प्रिडिक्टिव पैटर्न के बारे में बताया जाता है। देखो यूपीएससी ने जैसा क्वेश्चन पूछ लिया था, यूपीएससी ने पूछा था कि हेल्थ सेक्टर में एआई का यूज किस प्रकार से हो सकता है। सेम ऐसा ही क्वेश्चन यूपीएससी डिफेंस सेक्टर से संबंधित पूछ सकती है। सिक्योरिटी में इंडिया के डिफेंस को इंश्योर करने के लिए एआई किस प्रकार से रोल प्ले कर सकता है। तो सिग्निफिकेंस जान लेते हैं, एआई का इस्तेमाल होगा डिफेंस में, क्या सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले game changer in various fields. अब जैसे देखो इंडियन आर्मी के पास में इतने सारे इक्विपमेंट्स हैं, उन सब की मेंटेनेंस, कहां पर कौन से बेस में इन्वेंट्री खत्म हो गई है, खत्म होने वाली है, ये सारी चीजें ना एआई से मैनेज की जा सकती हैं। इससे ऑपरेशंस में एफिशिएंसी आएगी और ह्यूमन रिसोर्स काफी सेव होगा।
इसके अलावा इंटेलिजेंस कलेक्शन है। अब मान लीजिए फ़ोन पे बात हो रही है टेररिस्ट के बीच में। अब देखो इंसान की तो आपको पता है लिमिटेशन है, हर एक कॉल जो है ह्यूमन बींग्स नहीं सुन सकते, लेकिन एआई के थ्रू जो भी बातचीत हो रही है ना सस्पेक्ट्स के बीच में, उनको सुन के, उनको प्रोसेस करके एआई के द्वारा एक स्पेसिफिक लीड, एक स्पेसिफिक इंटेलिजेंस प्रोवाइड की जा सकती है। इसके बाद एआई बेस्ड बॉर्डर सर्विलियंस, जैसे देखो इजराइल ने इसका बहुत इस्तेमाल किया है, हालाँकि ये एक ड्रॉबैक भी है, क्रिटिसिज्म भी है कि इजराइल ने एआई पर ज़्यादा ही फोकस कर दिया, लेकिन वो चीज़ हम चैलेंजेस में डिस्कस करेंगे। अभी फायदा देखिए, इजराइल ने तो ना even automatic weapon system deploy किए हैं, जैसे वो एआई से चलते हैं, जैसे ही लगता है कि कोई इन्फिल्ट्रेटर आने की कोशिश कर रहा है, अपने आप गोलियाँ चलने लगती हैं और उस इन्फिल्ट्रेटर को टारगेट करके उसे मार गिराया जाता है। ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है, और बहुत सारी चीजें इवन इंडियन आर्मी ने भी डिप्लॉय की है, जो हमने शुरुआत में डिस्कस किया, थर्मल सेंसर्स वगैरह। इसके बाद नेक्स्ट है एआई पावर्ड ड्रोन्स। ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इक्विप्ड ड्रोन्स है ना, इनका काम होता है दिन रात चौबीसों घंटे रेकी करना, इवन रिमोट लोकेशंस पर, और जैसे ही कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी डिटेक्ट होती है तुरंत अलर्ट करना। इवन दुश्मनों के जो ड्रोन्स हैं उनको भी डिटेक्ट किया जाता है इन एआई इक्विप्ड ड्रोन्स के द्वारा। Next lethal autonomous weapon system, ये वही है जो इसराइल ने डिप्लॉय किया था। ये जो ऑटोनोमस वेपन सिस्टम है ना, ये अपने आप फायरिंग करने लगता है, कोई ह्यूमन इंटरवेंशन की आवश्यकता नहीं है। मतलब खुद ही ये वेपन सिस्टम समझ जाएगा कि सामने से जो टारगेट आ रहा है वो आतंकवादी है और अपने आप से फायरिंग होने लगेगी। कोई अप्रूवल वगैरह लेने की आवश्यकता नहीं है बेस से, मतलब ह्यूमन बींग्स का कोई बीच में इंटरफेरेंस नहीं है। आपके मन में आया होगा सर ये तो खतरनाक है, हाँ बिल्कुल है। चैलेंज में हम ये पॉइंट डिस्कस भी करेंगे। इंडिया का मकसद देखो ये है कि इंडिया को ना पूरे वर्ल्ड में इंटेलिजेंट वारफेयर के मामले में अच्छे ढंग से पोजीशन किया जाए, दुनिया को दिखाया जाए कि इंडिया इस क्षेत्र में काफी आगे है, इंडिया इंटेलिजेंट वारफेयर स्ट्रेटेजीज को फॉलो कर रहा है और वेरियस मिलिट्री एप्लीकेशंस में एआई का इस्तेमाल कर रहा है। वैसे देखो एआई का और कहां पे इस्तेमाल है, डेटा को मैनेज करने में। बहुत सारी मिलिट्री इंटेलिजेंस होती है, इतना सारा डेटा होता है, उसे समझना प्रोसेस करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन एआई की सहायता से इतने ज़्यादा जो मिलिट्री डेटा है उसको प्रोसेस किया जा सकता है। जैसे आपको एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए कहीं पर अटैक हुआ है और एनएसजी को वहां पे भेजा गया है। अब जहां पे अटैक हुआ है ना, जो साइट है, उस साइट से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन जितनी भी, मतलब कैसी वो साइट है, वहां की ज्योग्राफी कैसी है, जो भी मैप वगैरह है, वो मशीन को दिया जाए, मशीन प्रोसेस करेगा और बताएगा कि कैसे ऑपरेशन चलाया जा सकता है।
सबसे लास्ट में है साइबर सिक्योरिटी। जो ट्रेंड एआई सिस्टम है ना, वो ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, उनको ज़्यादा बेहतर ढंग से प्रिपेयर किया जा सकता है साइबर थ्रेट का मुकाबला करने में। मतलब ट्रेंड एआई सिस्टम पहले से बता सकते हैं कि साइबर अटैक हो सकता है और उसको समय रहते प्रिवेंट किया जा सकता है। जैसे जो नेटवर्क्स हैं उनमें कोई भी अनयूजुअल एक्टिविटी होती है ना, तो ट्रेंड एआई सिस्टम डिटेक्ट कर लेगा कि हाँ नेटवर्क ठीक से परफॉर्म नहीं कर रहा है, कुछ तो बदलाव आया है, शायद ये साइबर अटैक की शुरुआत है, तो समय रहते साइबर अटैक्स को रोका जा सकता है। अब कंसर्न्स की बात देखिए, बजट कंस्ट्रेंट्स। इंडिया का जो करंट एआई इन्वेस्टमेंट है ना मिलिट्री में, वो काफ़ी कम है, इनएडिक्वेट है as comparison to other countries, for example China. जैसे एग्जाम्पल के तौर पर इंडिया एक साल में 50 मिलियन डॉलर्स खर्च करता है एआई के लिए, तो चाइना 30 गुना ज़्यादा खर्च करता है। Next, over reliance on surveillance system. देखो जैसे इसराइल बहुत ज़्यादा रिलाई हो गया था सर्विलियंस सिस्टम के ऊपर और ह्यूमन बींग्स का रोल कम हो गया था बॉर्डर पे, इस वजह से इतना भयंकर अटैक हो उसका, तो इसलिए मशीनों के ऊपर ओवर रिलायंस नहीं होना चाहिए। Next, complexity of counter terrorism. Counter terrorism में देखो कई बार ना बिल्कुल छोटी छोटी डिटेल्स पे काम करना होता है, और जो मशीनें हैं ना कई बार इतनी छोटी छोटी डिटेल्स पे और इतनी कॉम्प्लेक्सिटी में नहीं जाती हैं। Next, misidentification of target. अब बहुत ज़्यादा एआई का इस्तेमाल हो तो टारगेट को कई बार मिस आइडेंटिफाई भी किया जा सकता है। हो सकता है कि इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पे कोई किसान हो, लेकिन उसे आइडेंटिफाई कर लिया जाए एज ए सस्पेक्ट कि वो बॉर्डर से आया है। Next, data and privacy. Personal data की प्रोटेक्शन भी जरूरी है। एआई की बेनिफिट्स के साथ में पर्सनल डेटा की प्रोटेक्शन, दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट है एथिकल डायलेमा। एथिकल डायलेमा देखो ये है, क्या मशीन को इतनी आज़ादी दी जा सकती है कि वो अपने आप से टारगेट को आइडेंटिफाई करके गोली भी चलाने लगे? देखो अलग-अलग देशों की ना अलग-अलग राय है इस इशू पे। कम से कम इंडिया में अभी सरकार इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होगी। जैसे इजराइल में लीथल ऑटोनोमस वेपन सिस्टम है कि मशीन अपने आप से गोली चलाने लगे बिना अप्रूवल के, तो ये एक एथिकल डायलेमा है। क्या ह्यूमन सभ्यता के लिए ये चीज़ सही है? आप भी अपने कमेंट बॉक्स में बताइए नीचे, क्या आपको सही लगता है कि मशीन को इतनी आज़ादी देनी चाहिए कि वो टारगेट को आइडेंटिफाई करके खुद से गोली चलाने लगे? अब वे फॉरवर्ड की बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहली चीज़, ह्यूमन अकाउंटेबिलिटी तो जरूर होनी चाहिए। मतलब मशीन ने कोई गलती की, अब मशीन को तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन कहीं ना कहीं ना चेन में ह्यूमन अकाउंटेबिलिटी जरूर होनी चाहिए। मशीन ने गलती की है तो कौन मशीन को ऑपरेट कर रहा है वो जिम्मेदार है इस गलती के लिए। Next, robust hardware and enabling data banks. आपको पता है देखो एआई तो काम करती है डेटा के ऊपर, अगर हम डेटा अच्छे से देंगे उतना ही एआई ज़्यादा अच्छे से काम करेगी। तो अच्छे हार्डवेयर का इस्तेमाल किया जाए और ज़बरदस्त डेटा बैंक्स को तैयार किया जाए ताकि अच्छी एआई को अच्छा डेटा मिल सके और एआई अच्छे डिसीजंस ले सके। नेक्स्ट है डॉक्ट्रिनल वेरिएशन, जो मैंने आपको बताया कि अलग अलग देशों में ना अलग अलग डॉक्ट्रिन्स हैं। जैसे यूएसए ने इस चीज़ से मना कर दिया है कि हम सब कुछ मशीन पे नहीं छोड़ सकते। मशीन को अगर हिट भी करना है ना किसको, तो अल्टीमेट जो अप्रूवल है वो ऑफिशियल का ही आएगा, ह्यूमन बीइंग का आएगा। हम मशीन को इतनी आज़ादी नहीं दे सकते कि वो अपने आप से गोली चलाने लगे या फिर स्ट्राइक करने लगे। तो ये यूएसए का डॉक्ट्रिन है। उसी प्रकार से अलग अलग देशों का अलग अलग डॉक्ट्रिन है, या फिर कईयों का है भी नहीं अभी। नेक्स्ट देखो, ऐसी प्रोसेसेस एंड प्रैक्टिसेस सेट करो ताकि कोलैबोरेशन होना चाहिए रिसर्च लैब्स के बीच में, एकेडमिया के बीच में, स्टार्टअप्स के बीच में और प्राइवेट सेक्टर के बीच में। अभी प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन थोड़ा कम है। प्राइवेट सेक्टर जैसे यूएसए वगैरह में ना, प्राइवेट सेक्टर बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें डेवलप करके देता है मिलिट्री को। खास करके देखो आप इसराइल में देखिए, इसराइल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इजरायली मिलिट्री इस्तेमाल करती है, जो वहाँ के प्राइवेट सेक्टर ने, वहाँ के स्टार्टअप्स ने डेवलप करके दी हैं मिलिट्री को। हमारे देश में ये कल्चर अभी काफ़ी लो है, मतलब ना के बराबर है कि प्राइवेट सेक्टर अच्छी अच्छी चीज़ें मिलिट्री को डेवलप करके दे। तो एक कोलाबरेशन जरूरी है academia, Indian industry, DRDO, private sector, startups, इन सब के बीच में। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया कैसे इंडियन आर्मी के द्वारा एआई का यूज किया जा रहा है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। चलते हैं आगे। इसके बाद next article differently abled persons के लिए ना मीडिया एक्सेसिबिलिटी से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। अभी देखो हाल ही में सारा सनी, ये पहली डीफ एडवोकेट बनी जिन्होंने ना इंडियन साइन लैंग्वेज में आर्ग्यू किया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने सुप्रीम कोर्ट में। इसके अलावा राहुल बजाज एक ब्लाइंड एडवोकेट हैं, इन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में अपना केस रखा, पिटीशन फाइल की कि सिनेमा हॉल्स को ना मीडिया एक्सेसिबल होना चाहिए। मीडिया एक्सेसिबल मतलब जो डिफरेंटली एबल पर्सन्स हैं, फॉर एग्जांपल जो देख नहीं सकते या फिर सुन नहीं सकते, वो भी मूवीज को देख सकें सिनेमा हॉल्स में। देखो कैसे, जो देख नहीं सकते उनके लिए ऑडियो डिस्क्रिप्शन हो सकता है। आपको एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए मूवी में दो किरदार हैं, महेश सुरेश। अब वो आपस में ना लड़ रहे हैं। अब हम तो लड़ाई देख रहे हैं महेश और सुरेश की आपस में वो लड़ रहे हैं, कोई कुछ नहीं बोल रहा, बस आवाज आ रही है डिशुम डिशुम। लेकिन वो जो देख नहीं सकते, अब उनको कैसे पता लगेगा कि लड़ाई चल रही है महेश और सुरेश के बीच में? तो इसके लिए ना ऑडियो नरेशन चल सकता है जो देख नहीं सकते उनके लिए, ब्लाइंड लोगों के लिए, कि महेश और सुरेश के बीच में अभी लड़ाई चल रही है, महेश ने सुरेश को एक थप्पड़ मार दिया, सुरेश ने मुक्का मार दिया बदले में। तो ये है ऑडियो नरेशन।
तो ब्लाइंड लोगों के लिए ना ऑडियो नरेशन की सुविधा अवेलेबल होनी चाहिए। नेटफ्लिक्स में आप देखोगे तो कई मूवीज में ऑडियो डिस्क्रिप्शन की फैसिलिटी अवेलेबल होती है। आप बोलोगे सर वो लोग जो सुन नहीं सकते उनका क्या? जो देखो सुन नहीं सकते उनके लिए ना सबटाइटल्स होने चाहिए कंपलसरी। अधिकतर मूवीज में होते हैं, लेकिन कई बार मूवीज में नहीं भी होते हैं सबटाइटल्स। तो सबटाइटल्स मूवी में ना कंपलसरी होने चाहिए ताकि जो सुन नहीं सकते कम से कम पढ़ लें, पढ़ के उन्हें मूवी में समझ में आ जाए सब कुछ क्या चल रहा है। अब ना कायदे से देखो ये चीज़ें होनी ही चाहिए बिना कहे, बट हमारे देश में ना जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है ना उनमें से कुछ लोगों का कहना है कि अगर देखो ये चीज़ें कंपलसरी हो ना तो इससे नुकसान होता है हमारा। एक तो ये बहुत कम लोगों के लिए सर्विस है, मतलब डिफरेंटली एबल्ड पर्सन्स हमारे देश में कम है और उनमें से मूवी तो बहुत ही कम देखते हैं। और दूसरा बाकी लोगों के लिए ना एक्सपीरियंस खराब हो जाता है। जब हम ये फैसिलिटी अवेलेबल करवाते हैं तो बाकी लोगों के लिए एक्सपीरियंस खराब हो जाता है, इसलिए हमारे लिए पॉसिबल नहीं है मीडिया एक्सेसिबल बनाना डिफरेंटली एबल्ड पर्सन्स के लिए। तो राइटर ना इसका जवाब देते हैं, राइटर कहते हैं ये झूठ है। पहली तो बात सबटाइटल्स अगर मूवी में होते हैं ना तो ना इससे सबको फायदा होता है, बच्चों को फायदा होता है, उनकी जो लैंग्वेज स्किल्स हैं वो इंप्रूव होती हैं। बहुत सारे लोग हैं जो सबटाइटल्स देखते ही देखते हैं मूवी देखते वक्त। इवन मैं भी कई बार सबटाइटल्स देखता हूं, मतलब आप में से भी बहुत सारे लोग सबटाइटल्स देखते होंगे, ये बात तो देखो ठीक है। और बात रही ऑडियो डिस्क्रिप्शन की, राइटर कहते हैं ऑडियो डिस्क्रिप्शन के लिए तो देखो ऑप्शन अवेलेबल करवाया जा सकता है ना कि कौन ऑडियो नरेशन सुनना चाहता है, कोई नहीं सुनना चाहता। जैसे नेटफ्लिक्स में ऑप्शन होता है कि आप क्या चूज कर सकते हो, आपको कौन सी लैंग्वेज चूज करनी है, इंग्लिश लैंग्वेज चूज करनी है या फिर ऑडियो नरेशन चूज करना है, आप उसी हिसाब से चूज कर सकते हो। और वैसे भी देखो आज के समय में ना बहुत सारा कंटेंट मल्टीपल लैंग्वेजेस में प्रोड्यूस होता है, तो मल्टीपल लैंग्वेजेस में कंटेंट प्रोड्यूस हो रहा है, एक ऑडियो नरेशन ऐड हो जाएगा तो खास फर्क नहीं पड़ेगा और सबटाइटल्स में भी ज़्यादा कॉस्ट आएगा नहीं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का जिस प्रकार से बोला जा रहा है। हो, हो ये सकता है जब भी कोई नई मूवी आए ना, सेंसर बोर्ड को मूवी सबमिट करनी होती है पास करने के लिए, तो सेंसर बोर्ड को ना ये सारी फाइल्स भी सबमिट की जाएं साथ के साथ, ऑडियो नरेशन वाली फाइल जो है, ऑडियो डिस्क्रिप्शन, इसके अलावा एस एल एस फाइल है, मतलब सबटाइटल्स वाली जो फाइल है, तो ये सारी फाइल्स ना उसी समय सबमिट करनी कंपलसरी बना दी जाए कि सेंसर बोर्ड मूवी तभी पास करेगा जब आप ये फाइल दोगे ही दोगे सेंसर बोर्ड को। और इसके लिए ना जो ministry of information and broadcasting है ना, ये सफिशिएंट गाइडलाइंस और रूल बना सकता है।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, मेनली यही है कि किस प्रकार से डिफरेंटली एबल पर्सनस हैं उनको भी देखो मूवीज़ देखने का हक है। अगर हम चाहते हैं कि वो भी डिग्निटी के साथ में एंटरटेन में, एंटरटेनमेंट में पार्टिसिपेट करें तो ये बेसिक चीज़ें ministry of information and broadcasting को लागू करनी होगी। तो पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, हमारे देश में कुछ राज्य जो डॉक्टर्स की कमी से जूझ रहे हैं, क्या उसके पीछे सिर्फ ये रीजन है कि वहां पे कम मेडिकल सीट्स हैं, कम मेडिकल कॉलेजेस हैं? इसका आंसर है बिग नो। और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो रोल प्ले करते हैं इस चीज में। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2019 में ना हमारे देश में डॉक्टर पॉपुलेशन रेशो कितनी थी? हजार लोगों के पीछे 0.9 डॉक्टर थे, ऑलमोस्ट एक के आसपास। लेकिन देखो फिर उसके बाद में डेटा में कुछ एरर्स थी, वो ठीक की गई, रेक्टिफाई की गई, फिर से सर्वे किया गया तो डॉक्टर्स की संख्या बल्कि और भी कम मिली। हजार के पीछे सिर्फ 0.6 से लेके 0.7 डॉक्टर्स। और अलग-अलग राज्यों में ना सिचुएशन काफ़ी अलग-अलग है। जैसे गोवा में देखिए, गोवा में हजार लोगों के पीछे में 2.53 डॉक्टर हैं, जबकि नागालैंड में हजार लोगों के पीछे डॉक्टर की संख्या है सिर्फ 0.06। और कुछ राज्यों ने अच्छा एक्सपेंशन किया है मेडिकल कॉलेजेस में। जैसे ये देखो, कुछ राज्य फॉर एग्जांपल आंध्र प्रदेश, दिल्ली, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा, यहाँ पे मेडिकल सीट्स में एक्सपेंशन 8% से ज़्यादा है, लेकिन कुछ राज्यों में 2% से भी कम है। कुछ लोग ये बोलते हैं कि हमारे देश में ना डॉक्टर्स की कमी है, इसके लिए एक चीज़ रिस्पॉन्सिबल है ब्रेन ड्रेन। हमारे देश से डॉक्टर्स का ड्रेन हो रहा है दूसरे देशों में। लेकिन देखो ये ब्रेन ड्रेन जो है ना पहले की अपेक्षाकृत बल्कि घटा है, तो ये बड़ा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं है जिसकी वजह से हमारे देश में डॉक्टर्स की कमी है। चैलेंज ये है डॉक्टर्स को प्रोड्यूस करना और उसके बाद डॉक्टर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना अलग-अलग राज्यों में। अब कौन डॉक्टर कहां पे जाके, कौन से राज्य में जाके काम करना पसंद करता है, ये बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। जैसे किसी भी राज्य का इकोनॉमिक स्टेटस कैसा है। अब कोई अमीर राज्य है तो जाहिर तौर पे वहां पे डॉक्टर्स जाना पसंद करते हैं। अगर कोई राज्य पब्लिक हेल्थ पे अच्छा खासा खर्च कर रहा है, हॉस्पिटल्स में मशीनें काफ़ी बढ़िया हैं, तो डॉक्टर्स को काम करने में मज़ा आएगा। कोई देश मेडिकल एजुकेशन पे कितना खर्च कर रहा है, तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिस पर डिपेंड करता है कि डॉक्टर्स उस राज्य में आके काम करना पसंद करते हैं या नहीं करते हैं। राइटर ना सुविधा के लिए, आपकी सुविधा के लिए ना चार कैटेगरीज बनाते हैं। सबसे पहले high availability of doctors and net exporter to other states. ये वो राज्य हैं जहां पे डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी भी ज़्यादा है और ये राज्य डॉक्टर्स को एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे राज्यों में, जैसे आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, जम्मू एंड कश्मीर, ये स्टेट्स आते हैं इस कैटेगरी में। उसके बाद दूसरी category high availability of doctors and net importer. Doctors की संख्या ज़्यादा है बावजूद इसके ये जो राज्य हैं और ज़्यादा डॉक्टर्स को इंपोर्ट करते हैं दूसरे राज्यों से, जैसे दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। अब ज़ाहिर तौर पे यहाँ पे काम करना डॉक्टर्स को अच्छा लगता है, इसीलिए इन राज्यों में डॉक्टर्स आते हैं दूसरे राज्यों से काम करने के लिए। दिल्ली में, मुंबई में, तमिलनाडु में यानी चेन्नई में यहाँ डॉक्टर्स ज़्यादा आते हैं काम करने के लिए, इवन दूसरे राज्यों से भी। Next, low availability of doctors and net importer. यहाँ पे डॉक्टर्स कम प्रोड्यूस होते हैं, संख्या कम है, और ये जो राज्य हैं नेट इंपोर्टर हैं डॉक्टर्स के, राजस्थान, झारखंड, हरियाणा, उड़ीसा। सबसे लास्ट में low availability of doctors and net exporter to other states. ये वो राज्य हैं जहाँ पे डॉक्टर्स की कमी ऑलरेडी है, कम डॉक्टर्स प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन बावजूद इसके फिर भी ये जो राज्य हैं डॉक्टर्स को एक्सपोर्ट करते हैं। आप पूछोगे ऐसा क्यों सर, डॉक्टर्स की ऑलरेडी कमी है तो बल्कि यहाँ पे डॉक्टर्स आने चाहिए कमी को भरपूर पूरा करने के लिए, लेकिन यहाँ से तो और जा रहे हैं। इसके लिए स्टेट की पॉलिसीज रिस्पॉन्सिबल होती हैं। बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल, यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसीज ऐसी हैं कि डॉक्टर्स काम करना पसंद नहीं करते। कोई भी डॉक्टर अपने राज्य को छोड़ के क्यों जाना चाहता है, किसी दूसरे राज्य में क्यों जाना चाहता है, वो इन सब फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। जैसे स्टेट की पॉलिसीज कैसी हैं, डॉक्टर्स को रिटेन करने के लिए स्टेट इंसेंटिव देता है या नहीं देता है, जैसे अच्छी सैलरी, रेजिडेंस, अच्छा infrastructure. Next, availability of general and medical infrastructure कैसा है। अब सिटीज़ बहुत ज़्यादा मान ली पिछड़ी हुई हैं तो डॉक्टर्स की भी अपनी फैमिली होती है, कई बार उनके मन में आता है कि यार इस शहर में मैं काम नहीं करूंगा, मैं कुछ अच्छे शहर में जाना चाहता हूं जहां पे बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे सकें। Next, ratio of availability of public and private medical colleges. तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं ना वो भी रोल प्ले करते हैं किसी भी राज्य में डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी कितनी होगी। ये बताना देखो इसलिए जरूरी है क्योंकि आमतौर पे ना विभिन्न सरकारें क्या करती हैं, ये सोचती हैं कि सिर्फ मेडिकल कॉलेजेस की संख्या इंक्रीज करने से काम चल जाएगा, डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी बढ़ जाएगी। नहीं भैया, ऐसा नहीं होता है। आप ज़्यादा मेडिकल कॉलेजेस खोलोगे, वहां से जो स्टूडेंट्स निकलेंगे वो दूसरे राज्यों में जाके काम करने लगेंगे, कोई ज़रूरी नहीं वो आपके राज्य में ही काम करेंगे, समझ गए? तो ये चीज़ है, इसके लिए आपको ना अच्छे इंसेंटिव देने होंगे ताकि डॉक्टर्स आपके राज्य में रह के काम करें। ये सिंपल बात राइटर बताना चाहते हैं इस पूरे आर्टिकल के थ्रू कि सिर्फ मेडिकल कॉलेजेस या फिर मेडिकल सीट्स की संख्या इंक्रीज करने से काम नहीं चलेगा, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो रोल प्ले करते हैं किस राज्य में कितने डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी होगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। अब देखो एक आर्टिकल है द Hindu में मेन आर्टिकल है। वैसे तो ये इशू हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं सेम सेक्स मैरिज से संबंधित, लेकिन दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं एक्स्ट्रा जो मैंने निकाल के आपको बता देता हूं। राइटर ये कहते हैं, देखो 17 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया ना सुप्रिया चक्रवर्ती केस में, जो सेम सेक्स मैरिज से संबंधित है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला राइट टू मैरी जो है वो एक फंडामेंटल राइट नहीं है, हमारे संविधान में कहीं मेंशन नहीं है।
राइटर कहते हैं, बेशक देखो संविधान में डायरेक्टली मेंशन नहीं है, बट 1948 में जो universal declaration on human rights आया था ना, इंडिया इस डिक्लेरेशन का सिग्नेटरी है और universal declaration on human rights right to marry को रिकॉग्नाइज करता है, तो कायदे से सुप्रीम कोर्ट को भी करना चाहिए था। दूसरी चीज, राइटर जाहिर तौर पे पूरा आर्टिकल जो है सेम सेक्स मैरिज के पक्ष में है। राइटर ये कहते हैं कि देखो प्रीवियस जो जजमेंट्स है ना एलजीबीटी कम्युनिटी से संबंधित, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने इन प्रिंसिपल्स की बात की है, right to equality, right to privacy, right to autonomy, in principles की बात सुप्रीम कोर्ट ने की है। तो फिर ये सारे principles same sex marriage issue पर सुनवाई के दौरान क्यों इग्नोर कर दिए गए सुप्रीम कोर्ट ने? मतलब सुप्रीम कोर्ट ने अपनी प्रीवियस जजमेंट्स को इग्नोर कर दिया। इवन राइटर ये भी बोलते हैं, जब देखो सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांस मैन और ट्रांस वुमेन के बीच में मैरिज को अलाउ कर दिया है, अगर अपोजिट सेक्स के ट्रांसजेंडर्स हैं उनके बीच में मैरिज को अलाउ कर दिया है, तो सेम सेक्स मैरिज को क्यों अलाउ नहीं किया? तो कुल मिला के देखो ये दो तीन पॉइंट्स हैं सेम सेक्स मैरिज पे आपको लिखना हो तो पक्ष वाले पॉइंट्स ये आप दे सकते हो, और विपक्ष के बहुत सारे पॉइंट्स हमने पहले डिस्कस किए थे। तो ये दो तीन पॉइंट्स जो इंपॉर्टेंट थे हमने निकाले। इसके बाद देखो एक आर्टिकल हम डिस्कस करते हैं मैनुअल स्क्वेंजिंग से संबंधित। मैनुअल स्क्वेंजिंग हम इसे जीएस के पर्सपेक्टिव से नहीं देखेंगे, एथिकल पर्सपेक्टिव से देखेंगे। मैनुअल स्क्वेंजिंग उसे कहते हैं जब कोई व्यक्ति अपने हाथों से बिना सुरक्षा के ह्यूमन एक्सक्रीटा यानी ह्यूमन वेस्ट को साफ करता है या फिर उठाता है। इसमें क्या-क्या एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व हैं? देखो सबसे पहला जो एथिकल इशू इन्वॉल्व है, denial of right to life with dignity. Manual scavenging के लिए अभी भी लोगों को डायरेक्टली इनडायरेक्टली फोर्स किया जाता है। दूसरा पॉइंट, राइट टू लाइवलीहुड। हर व्यक्ति को अपना प्रोफेशन चुनने का अधिकार है, लेकिन मैनुअल स्कैवेंजिंग के लिए पर्टिकुलर जो दलित कम्युनिटी है, ज्यादातर देखो दलित कम्युनिटी के लोग ही यह कार्य करते हैं। तीसरा, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन। समाज के द्वारा दलित कम्युनिटी को मैनुअल स्क्वेंजर के रूप में आइडेंटिफाई करना, उनके साथ कई लेवल पर डिस्क्रिमिनेशन का होना समाज के लिए इनजस्टिस का सबसे बड़ा उदाहरण है। चौथा point, deep sense of apathy. सरकार के द्वारा 2013 के कानून के बाद भी मैनुअल स्क्वेंजिंग को रोकने में सरकार फेल साबित हुई है। 2013 के कानून में ऐसे लोगों का रिहेबिलिटेशन का प्रोविजन है, पर अभी तक सरकार सभी लोगों को आइडेंटिफाई ही नहीं कर सकी है जो मैनुअल स्क्वेंजिंग के काम में लगे हुए हैं और उनका रिहेबिलिटेशन कर पाई है, मतलब सरकार ये नहीं कर पाई है उनका रिहेबिलिटेशन जो मैनुअल स्क्वेंजिंग के काम में लगे हुए हैं। पांचवा पॉइंट, मॉडर्न टेक्नोलॉजी के बावजूद लोकल गवर्निंग जो बॉडीज हैं वो कॉन्ट्रैक्ट देती हैं और प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर अभी भी मैनुअल स्क्वेंजिंग का ही सहारा लेते हैं और स्क्वेंजर्स का जो एक्सप्लोइटेशन है वो जारी है।
2022 के भारत में अभी भी मैनुअल स्क्वेंजिंग की एग्जिस्टेंस हमारे समाज में lack of equality, lack of justice और lack of dignity of labour दिखाता है। इसके बाद एक बढ़िया सा एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं जो आप एथिक्स में इस्तेमाल कर सकते हो। कर्नाटक के ias हैं टी भूबलन, इन्होंने देखो चाइल्ड मैरिज को रोकने में बहुत सराहनीय काम किया है। ये जो ias है ना, इनकी मल्टी प्रोन्स्ड अप्रोच ने 176 बच्चों को एक साल में रेस्क्यू किया है। इन्होंने सरकारी कर्मचारियों एवं टीचर्स की एक टास्क फोर्स बनाई हुई है जो लोगों से कम्युनिकेट करके उनको परस्यूड करती है चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट। बाल कल्याण समिति के जरिए बच्चों को काउंसलिंग एंड गाइडेंस भी प्रोवाइड की जाती है। तो इनका नाम काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। तो चाइल्ड मैरिज का जिक्र आए तो आप एग्जाम्पल दे सकते हो कर्नाटक के ias टी भूबलन, इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए। तो यही जो एग्जाम्पल है ना छोटे-छोटे, वही तो हमारे आंसर्स में काफ़ी ज़्यादा वैल्यू ऐड कर देते हैं और मार्क्स भी बूस्ट होते हैं। अब क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको आज की डिस्कशन के आधार पर अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चंस आपको देखो मेंस के अटेम्प्ट करने हैं। एक तो एआई का कैसे इस्तेमाल हो सकता है इंडियन डिफेंस कैपेबिलिटीज को मजबूत करने में, और क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या-क्या चैलेंजेस हैं, दोनों आपको डिस्कस करने हैं इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखो, जो डॉक्टर्स का इंटरस्टेट माइग्रेशन होता है उसका डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी पे क्या असर पड़ता है और अलग-अलग राज्यों में डॉक्टर्स की डिस्पैरिटीज को एड्रेस करने के लिए क्या पॉलिसी इंटरवेंशन की आवश्यकता है। तो ये सब बताना है आपको इस नीचे वाले क्वेश्चन के आंसर में। ये प्री का क्वेश्चन है। यूपीएससी ने 2018 में ये क्वेश्चन पूछा था राइट टू प्राइवेसी से संबंधित। राइट टू प्राइवेसी जो है वो प्रोटेक्टेड है right to life and personal liberty के अंतर्गत। कौन सा आर्टिकल है संविधान का जो राइट टू प्राइवेसी इन सबको इंक्लूड करता है? तो आसान क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन का आंसर सी है, article 21 and the freedoms guaranteed in part 3। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर तो देखो आपने दे ही दिया होगा, जाहिर तौर पे आप सब इंटेलिजेंट हो। देखो इस डिस्कशन को ना टाइम पास के लिए तो कौन ही देखता होगा, मतलब टाइम पास के लिए यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए आप सब आखिर तक डिस्कशन सुनते हो, इसका मतलब you are very serious aspirants, very very serious aspirants, समझ गए। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.